ओम शांति। कालों का काल, पतित पावन, लिबरेटर, बाप रूप में संगम युग पर आकर हम बच्चों को शिक्षा सावधानियां देते, हमारे अंदर जो भी छोटी बड़ी खामियां हैं उन्हें निकालने के लिए हमें सावधान करते हैं और माया से हम सदा बचकर रहें, उस पर विजय पाएं, इसकी भी शिक्षाएं हमें समय प्रति समय मिलती हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 4 जनवरी 2022 के बाबा के मधुर महावाक्यों को। आज के मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा, गुरु, सत्य, खिवैया, लिबरेटर, बागवान, पतित पावन, बेहद का बाप, कालों का काल, परमपिता परमात्मा। हम बच्चों को किन बातों का सिमरन कर अपार खुशी में रहना है। हम अभी राजयोग सीख रहे हैं। हम सुंदर सुंदर महल बनाएंगे। सतयुग में सब फर्स्ट क्लास चीजें होंगी। हम जा रहे हैं सुखधाम वाया शांति धाम। हमें तन बहुत सुंदर और निरोगी मिलेगा। हम जाकर सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजा बनेंगे। ऐसी कौन सी बातें हैं जो दुनिया के मनुष्य कह नहीं सकते? हम आत्माओं से बात करते हैं। अपने स्वीट होम को याद करो। सतयुग गार्डन ऑफ अल्लाह था। आत्मा इन ऑर्गन्स द्वारा सुनती है। तुम हमारे बच्चे भी हो और पौत्रे पौत्रियां भी हो। संगम युग पर शिव बाबा आकर कौन से कर्तव्य करते? जगाते, समझाते, पुरुषार्थ कराते, जीवन मुक्ति देते, सबको सुख देते, काल पर विजय पहनाते, पहले पहले ब्रह्मा को उठाते, ब्रह्मा तन में प्रवेश कर समझाते, मुक्ति जीवन मुक्ति का रास्ता बताते, विषय सागर से निकाल स्वीट होम ले जाते। जो बच्चे एक दो से रूठ जाते, उन बच्चों के प्रति शिव बाबा की शिक्षाएं इस प्रकार हैं। बाप से वर्षा लेना है, घर में बैठे खजाना लेते रहो, तुम्हारा काम है शिव बाबा से। भगवान से रूठे तो मुर्दा बन जाएंगे। भगवान से रूठना अकलमंदी नहीं है। ब्राह्मणी से रूठते रूठते शिव बाबा से भी रूठ जाते हैं। जब तक परिपूर्ण बने तब तक कुछ न कुछ होता रहेगा। कोई भाई बहन ने कुछ कह दिया, परंतु मुरली तो सुनो। मनुष्य कुछ न कुछ भूलें कर सकते हैं, उनसे खिटपिट हो सकती है। बाबा ने दुख धाम के विषय में क्या कहा है? ये दुख का भंभोर है। इस दुख धाम को आग लगनी है। इसमें कुंभकर्ण जैसे भ्रष्टाचारी मनुष्य रहते हैं। इस समय सब पतित पावन बाप को बुलाते हैं। हमको इस दुख धाम से निकल शांति धाम में जाना है।
हमारी राजधानी के नाम Aaj ki Murli के अनुसार इस प्रकार हैं: स्वर्ग, सुखधाम, paradise, garden of flowers, garden of Allah. हमें किन बातों की धारणा करनी है? आप आप कहकर बात करनी है, आपस में कभी भी रूठना नहीं है, ब्राह्मण कुल में बहुत बहुत क्षीरखंड होकर रहना है, धूती पने और पर चिंतन से अपनी संभाल जरूर करनी है, ज्ञान योग में तीखे जाने वालों तथा अच्छी सर्विस करने वालों का बहुत बहुत रिगार्ड रखना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज हम सारा ही दिन अभ्यास करें, मैंपन और मेरेपन को पूरी तरह से समाप्त कर बाबा के प्यार में खो जाएं, जिससे लवलीन स्थिति का अनुभव करना और भी आसान हो जाएगा। ओम शांति।